कैसे होगा Meniscus Tear का इलाज? आपके घुटने में चोट लगी है और एमआरआई के अंदर लिखा हुआ आया है Meniscus Tear, लेटरल Meniscus हो सकता है, मीडियल Meniscus हो सकते हैं। तो बहुत सारे लोग कंफ्यूज होते हैं कि आखिर Meniscus क्या होता है, अब टीयर आया है तो उसका इलाज कैसे करें, क्या बिना ऑपरेशन के हो सकता है, ऑपरेशन कराना ज़रूरी है, ऑपरेशन में कौन सा ऑपरेशन होता है Meniscus का, Meniscus को निकालना पड़ता है, Trimming होती है, या हम उसको रिपेयर भी कर सकते हैं। दोस्तों, मेरा नाम Dr Manu Bora है, मैं एक आर्थ्रोस्कोपिक सर्जन हूँ। तो दोस्तों, पहले जानना ज़रूरी है कि हमारे घुटने में दो Meniscus होते हैं, लेटरल Meniscus और मीडियल Meniscus, और दो सी शेप के स्ट्रक्चर रहते हैं। Meniscus का जो पेरिफेरल पार्ट है उसको बोलते हैं रेड जोन। उस रेड जोन में ब्लड वेसल्स अवेलेबल होते हैं। जो Meniscus का बीच का पार्ट है उसको बोलते हैं वाइट जोन, और इन दोनों के बीच का जो पार्ट है उसको बोलते हैं रेड वाइट जोन। तो रेड जोन के अंदर ब्लड वेसल्स होती है, वो वेस्कुलर होता है। वाइट जोन दोस्तों ए वेस्कुलर होता है, मतलब उसके अंदर कोई ब्लड वेसल्स नहीं होती। वो एक नॉन लिविंग थिंग के जैसा होता है जिसका अगर एक बार वो फट जाए तो वो वापस जुड़ नहीं सकता, वो आपस में चिपक नहीं सकता, उसमें हीलिंग प्रॉपर्टीज़ बिल्कुल नहीं होती है Meniscus के वाइट जोन के अंदर। तो अगर आपके एमआरआई में ग्रेड वन या ग्रेड टू Meniscus Tear लिखा हुआ है, इसका मतलब यह है कि जो Meniscus Tear है वो उसके सब्सटेंस के अंदर है, पर वो आर्टिकुलर सरफेस मतलब फीमर या टीबिया के आर्टिकुलर सरफेस तक एक्सटेंड नहीं कर रहा है टीयर। इस कंडीशन में इसमें surgery की ज़रूरत नहीं रहती है दोस्तों। इसको हम पीआरपी या प्लेटलेट रिच प्लाज्मा के इंजेक्शन, जिसमें हम आप ही के ब्लड से प्लेटलेट्स और प्लाज्मा अलग निकालते हैं और वो आपके Meniscus के अराउंड इंजेक्ट करते हैं। इसके इंजेक्शन की अलग टेक्निक होती है जिसको बोलते हैं प्रोलोथेरेपी। छोटे-छोटे बहुत सारे इंजेक्शन दिए जाते हैं Meniscus जहाँ टीयर है उसके अराउंड, ताकि वहाँ पे रीजनरेशन और हीलिंग चालू हो और आपका धीरे-धीरे जो ग्रेड वन या ग्रेड टू Meniscus Tear है वो हील हो जाए। पर आपके अगर एमआरआई में ग्रेड थ्री Meniscus Tear दे रखा है, कॉम्प्लेक्स दे रखा है, बकेट हैंडल दे रखा है, वर्टिकल, रेडियल, इस तरह का नाम है, तो इसके अंदर surgery की ज़रूरत। Meniscus हमारे दोनों घुटने में एक शॉक एब्जॉर्बर की तरह काम करता है, तो जब वो फट जाता है तो उसके हिलने के कारण घुटना लॉक होने लग जाता है, उसमें लॉकिंग हो सकती है। लॉकिंग का मतलब है कि जब आप घुटना सीधा कर रहे हैं तो अटक जाएगा, सीधा पूरा नहीं होगा, या फिर वो पूरा बेंड नहीं होगा, उसमें कट कट की आवाज़ आ सकती है घुटने के अंदर, आपको लगता है कि ऐसे कुछ अंदर फंस रहा है घुटने के अंदर, चीज़ कोई हिल रही है। तो ये जो टुकड़ा है Meniscus का जो कि फट गया है और वो फ्रीली मोबाइल है, वो चीज़ आपके घुटने को जल्दी घिस देता है cartilage. तो Meniscus को टूटा हुआ छोड़ना घुटने के लिए काफ़ी खतरनाक साबित हो सकता है, क्योंकि वो घुटने को जल्दी ख़राब कर देगा। एमआरआई के अंदर हमें काफ़ी हद तक मालूम पड़ता है कि जो Meniscus Tear है वो वाइट जोन में है या रेड जोन में। अगर आपका Meniscus Tear रेड जोन में है तो उसमें कई कई बार जो अच्छी एमआरआईज होती है उसमें एक वर्ड लिखा हुआ होता है मेनिस्को कैप्सुलर सेपरेशन, मतलब जो Meniscus है वो कैप्सूल से सेपरेट हो गया है। ये कंडीशन दोस्तों रिपेयरेबल है। या फिर कई बार लिखा था रूट टीयर, मतलब जो Meniscus की रूट है, एंटीरियर रूट, पोस्टीरियर रूट, वो पूरी एवल्स हो गई है, ये भी कंडीशन रिपेयरेबल। तो ये दो तीन ऐसी कंडीशन है कि पेरिफेरल टीयर हो या फिर रूट टीयर हो, ये चीज़ें हम रिपेयर कर देते हैं। रिपेयर के अंदर आजकल हम Meniscus repair sutures जिसके अंदर वायर का यूज़ होता है, फाइबर वायर का, वो उससे बेटर सूचर टेप यूज़ करते हैं। तो Meniscus Repair टेप्स आने लगी है। जैसा कि आप सब जानते हैं कि जो टेप होती है वो नॉन ट्रॉमेटिक होती है। अगर मैं किसी कपड़े को या किसी स्ट्रक्चर को अगर मैं वायर से पकड़ूँ तो वो वायर उसको काट सकता है, वहीं अगर हम उसको टेप से पकड़ें तो टेप नॉन ट्रॉमेटिक होती है और वो उस स्ट्रक्चर को काटती नहीं है। तो Meniscus जब हम टेप से रिपेयर करते हैं तो ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बनता है और बेटर हीलिंग होती है। दूसरा, बहुत सारे और सोफिस्टिकेटेड सूचर इंस्ट्रूमेंट्स आते हैं जिसकी वजह से ऑल इन साइड तरीके से Meniscus को रिपेयर कर सकते हैं। ऑल फाइबर स्टिक, मतलब उसके अंदर किसी भी मेटल या किसी भी अलग मटेरियल के इम्प्लांट नहीं होते, सब सारा सूचर फाइबर से होता है, all fibre stick meniscus suture से। इस तरह के कई सारे और भी सोफिस्टिकेटेड सूचर्स अवेलेबल है मार्केट में, जिससे Meniscus surgery के रिजल्ट्स काफ़ी इंप्रूव हो। अगर आपका Meniscus वाइट जोन में, इसमें हमें ट्रिमिंग करनी पड़ती है दोस्तों। तो हम Meniscus को Trim करते हैं, उसके अंदर भी हम एडवांस शेवर का यूज़ करते हैं जो बिल्कुल क्लियर और अच्छी ट्रिमिंग करता है। साथ में उसको प्लाज्मा वेंट से भी कट किया जाता है। जब प्लाज्मा वेंट से कट लगता है Meniscus का दोस्तों, बहुत स्मूथ कट लगता है, तो उसमें एजेस स्मूथ रहते हैं, कट काफ़ी स्मूथ और प्रिसाइज होता है और इसके रिजल्ट अच्छे आते हैं। तो अगर आपकी एमआरआई में इस तरह का कोई भी सवाल लिखा हुआ है तो आप हमें अपनी एमआरआई व्हाट्सएप कीजिए और मैं उसका डिटेल में स्टडी करके ओपिनियन दूंगा कि सबसे बेस्ट इलाज क्या रहेगा। हम रखें आपका ख्याल।